हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं सपना पाटनी फिर से आप सभी का शिक्षा हाउस में स्वागत करती हूं। तो चलिए साथियों, आज के अपने करंट अफेयर्स की शुरुआत करते हैं। आज है 20 फरवरी, हम पढ़ेंगे आज के करंट अफेयर, तो आप मेरे साथ बने रहें। इसी चैनल में रोज GK fact of the day series भी आती हैं, तो उन्हें भी आप देख सकते हैं। साथ ही साथ अगर कोई नया है इस चैनल पे तो इसे सब्सक्राइब भी कर दे बाकी के जीके जीएस रिलेटेड वीडियोस के लिए जो आती रहती हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का करंट अफेयर स्टार्ट करते हैं। चलते हैं हम आज के अपने पहले प्रश्न पे। हाल ही में किस राज्य ने अपनी सभी जिलों में अटल भूजल योजना का विस्तार किया है? तो वह कौन सा राज्य है जहां पे आपका विस्तार किया गया है सारे डिस्ट्रिक्ट में अटल भूजल योजना का? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य में आपके सभी डिस्ट्रिक्ट पे अटल भूजल योजना का काम किया जाना है। और ये जो आपका अटल भूजल योजना है सभी जिलों में होगा, सार्वजनिक भागीदारी सुनिश्चित करने और भूजल, इनका जो मेन फोकस रहेगा इम्प्रूवमेंट करने का, ग्राउंड वाटर कंजर्वेशन और मैनेजमेंट का, ठीक है। तो ये इस वजह से आपका सारे डिस्ट्रिक्ट में आपका लागू किया जाएगा अटल भूजल योजना। और हम बात करें जो अटल भूजल योजना है, ये पहले से ही 25 दिसंबर 2019 को हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा ये लॉन्च किया जा चुका है, जो कि आपके ये आपका मेन जो किया गया है आपके नाइन्टी फिफ्थ बर्थ एनिवर्सरी, जो कि हमारे पूर्व, अ, प्रधानमंत्री रह चुके थे अटल बिहारी वाजपेयी जी के जन्म दिवस के तौर पे ये आपका अटल भूजल योजना लाया गया था 25 दिसंबर 2019 को। और इस योजना का जो मेन उद्देश्य रहा है वह आपका सात राज्यों में जल प्रबंधन, मीन्स आपका कि जो ग्राउंड वाटर, अ, को इम्प्रूव करना, उसके सही ढंग से मैनेजमेंट करने का इन सात राज्यों में लाया गया था 2019 में। अब जो ये लाया गया है ये आपका उत्तर प्रदेश में जो पहले ही लाया जा चुका था, लेकिन उसके अब सारे डिस्ट्रिक्ट जितने भी आपके 65 डिस्ट्रिक्ट है बचे हुए आपके, उन सब में आपका ये इम्प्लीमेंट करना इस स्कीम को, तो ये इसका मेन उद्देश्य है। तो ये अटल भूजल योजना जो अभी लाया गया है तो आपके कौन से स्टेट में है आपका उत्तर प्रदेश के, इसे याद रखिएगा। चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न पे। हाल ही में मानवाधिकार परिषद में सलाहकार समिति के पहले भारतीय अध्यक्ष कौन बने हैं? तो जो हमारे फर्स्ट इंडियन बने हैं chairperson advisory committee at human right councils में, तो ये कौन है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अजय मल्होत्रा। तो अजय मल्होत्रा हमारे पहले क्या बने हैं? भारतीय अध्यक्ष बने हैं मानवाधिकार परिषद के सलाहकार के तौर पे।
और अजय मल्होत्रा जी की बात करें तो ये पहली बार 1977 में भारतीय विदेश सेवा में शामिल हुए थे और इन्होंने आपका रूसी संघ में, जो आपका रशियन फेडरेशन में भारत के राजदूत के तौर पे भी आपका ये कार्य किया है इन्होंने। तो इन्होंने जो आपका भारतीय विदेश सेवा में जो शामिल हुए थे वो आपके कौन से वर्ष में हुए थे? 1977 में। ठीक है, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि किसके चेयरपर्सन बने हैं, ह्यूमन राइट्स काउंसिल के, मानवाधिकार परिषद के। तो इससे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन भी जान लेते हैं। इसकी स्थापना जो हुई थी ह्यूमन राइट्स काउंसिल की, वह आपकी 15 मार्च 2006 को ये स्थापित किया गया था। इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो जेनेवा स्विट्जरलैंड में पड़ता है और इसके जो अध्यक्ष हैं वे आपके नजहत शमीम खान हैं। तो इसे भी याद रखिएगा, इसके प्रेसिडेंट कौन है? नजहत शमीम खान। और हमारे जो अभी ही आपके नियुक्त किए गए हैं अजय मल्होत्रा, इसके क्या हो जाते हैं? सलाहकार हो जाते हैं, इसे भी याद रखिएगा। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पे। निम्नलिखित में से किससे इनोवेशन कैटेगरी में ये प्रतिष्ठित एशिया एनवायरनमेंट इन्फोर्समेंट अवार्ड जो कि आपका 2020 के लिए दिया गया है, तो ये किसे सम्मानित किया गया है इस अवार्ड से? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा डब्ल्यू डबल सी बी, जो कि आपका फुल फॉर्म हो जाता है wild life crime control bureau, वन्य जीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो को ये अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और ये जो अवार्ड दिया गया है आपका यूएनईपी के द्वारा ये अवार्ड दिया गया है, यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा। और ये जो रिसीव किया है ये हमारे जो डब्ल्यू सी सी बी के एडिशनल डायरेक्टर हैं तिलोत्तमा वर्मा, उनके द्वारा ये अवार्ड रिसीव किया गया है। इसके साथ साथ एक और चीज़ आप याद रखिएगा कि डब्ल्यू सी सी बी ने आपका ये जो अवार्ड जीता है ये तीन साल में दो बार लिया है आपका ये पुरस्कार। हम यहाँ पे वाइल्ड लाइफ क्राइम कंट्रोल की बात कर रहे हैं तो इसका जो गठन हुआ है वह आपका 2006 में हुआ है। और ये जो आता है आपका किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है? Wild life crime control bureau, ये आपका आता है ministry of environment forest and climate change के अंतर्गत ये आपका आता है। और इसके मुख्यालय की बात करें तो ये आपका मुख्यालय पड़ता है आपका न्यू दिल्ली में। हमने बात कर ही ली है कि डब्ल्यू सी सी बी के जो एडिशनल डायरेक्टर है वह कौन है? तिलोत्तमा वर्मा, जिन्होंने ये अवार्ड रिसीव भी किया है। हम यहाँ पे बात हमने की कि इससे पहले जो मिनिस्ट्री आती है environment forest and climate change के अंतर्गत ही आपका डब्ल्यू सी सी बी आता है। तो इसके मिनिस्टर की भी बात कर लेते हैं, तो इसके मिनिस्टर कौन है? हमारे प्रकाश जावड़ेकर हैं, तो इसको भी याद रखिएगा। हमने यहाँ पे बात की कि यूएनईपी जिसने ये अवार्ड प्रेजेंट किया है, इस अवार्ड को दिया है, तो उससे रिलेटेड भी कुछ इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं। इसका फाउंडेशन जो ये स्थापित किया गया है यूएनईपी को, ये 5 जून 1972 को किया गया है। इसके मुख्यालय की बात करें तो नैरोबी केन्या में पड़ता है और इसके जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं वे आपके इंगर एंडरसन पड़ते हैं। इसे भी याद रखिएगा। यूएनईपी से रिलेटेड हमने इंफॉर्मेशन जाना और हमने डब्ल्यू के रिलेटेड भी हमने जाना, तो इसको याद रखिएगा। यूएनईपी से एक और चीज़ आप याद रखिएगा कि यूएनईपी के जो गुडविल एम्बेसडर के तौर पे कुछ दो वर्षों के लिए जो बनाए गए हैं वह हमारी दिया मिर्जा हैं, तो इसे भी याद रखिएगा, ठीक है। चलते हैं अपने अगले प्रश्न पे। निम्नलिखित में से किसने भारत में इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादों का निर्माण शुरू करने का निर्णय किया है? तो वह कौन सी कंपनी है जो हमारे भारत में इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम का मैन्युफैक्चरिंग करने जा रही है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा अमेजॉन इंडिया। अमेजॉन इंडिया ने हमारे भारत में इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादों का निर्माण शुरू करने का निर्णय लिया है। हम यहाँ पे अमेजॉन की बात कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन भी जान लेते हैं साथ ही साथ। तो अमेजॉन का जो फाउंडेशन हुआ है, जो स्थापित की गई है, ये आपकी कौन से वर्ष में की गई है? 5 जुलाई 1994 को। और इसके जो फाउंडर हैं, संस्थापक कौन है आपके? जेफ बेजोस हैं। इसके हेडक्वार्टर की बात करें, मुख्यालय आपका सिएटल यूएसए में पड़ता है। और इसके जो प्रेसिडेंट और सीईओ हैं अभी हाल ही में आपके जेफ बेजोस हैं। और हाल ही में आप इसके साथ साथ एक और चीज़ याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एंडी जैसी जो आपकी न्यू सीईओ के तौर पे नियुक्त किए जाएंगे आपके अमेजॉन में, वो आपके कौन से टाइम से आपके नियुक्त होंगे? वे आपके तीसरी तिमाही मीन्स आपके 2021 के थर्ड क्वार्टर में ये नियुक्त किए जाएंगे। किसके तौर पे? सीईओ के तौर पे, ठीक है। इसे भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चलते हैं अपने अगले प्रश्न पे। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी ने कॉप 26 के अध्यक्ष के साथ बैठक की है, तो जो इसके अध्यक्ष हैं वे कौन हैं? इस प्रश्न में हमें यह बताना है कि कॉप 26 के जो अध्यक्ष है वे कौन है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा आलोक शर्मा। आलोक शर्मा हैं जो हमारे कॉप 26 के अध्यक्ष हैं, उनके साथ हमारे नरेंद्र मोदी जी ने बैठक की है। और ये जो कॉप है ये आपका U N F triple S C के द्वारा ये आपका आयोजित किया जाता है। सीओपी का फुल फॉर्म हो जाता है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, और U N F triple C का फुल फॉर्म हो जाता है United Nations Framework Convention on Climate Change. तो इनका मेन जो मकसद होता है वह आपका इन्वायरमेंट से रिलेटेड जितने भी इश्यूज होते हैं, जिस जितने भी इसके अंदर जो मेंबर्स कंट्रीज हैं, तो उनके बीच में आपका क्या वार्तालाप होता है, बातचीत होती है इन्वायरमेंट से रिलेटेड, ठीक है। हम यहाँ पे कॉप 26 की बात कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड भी कुछ जान लेते हैं। तो ये जो होने जा रहा है हमारा जो इस साल 2021 में 1 नवंबर से 12 नवंबर के बीच ग्लासगो स्कॉटलैंड में, ठीक है। और इसमें जो पार्टिसिपेंट्स हैं वो आपके मेंबर कंट्रीज हैं U N F triple C के, ठीक है। हमने U N F triple C के फुल फॉर्म की बात कर ही ली है, जो कि आपका United Nations Framework Convention on Climate Change है।
जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन। इसके साथ आप कुछ चीज़ें भी याद रखिएगा, जो हमारा कॉप वन हुआ था 1995 में बर्लिन जर्मनी में हुआ था, और जो कॉप 25 रहा है जिससे पिछला हुआ है, ठीक है, ये आपका तो 26 होगा इस नवंबर में 2021 में। जो कॉप 25 हुआ है 2019 में मैड्रिड स्पेन में हुआ है, और जो हमारे भारत में हुआ था कॉप एट 2002 में, वह आपका न्यू दिल्ली में आयोजित कराया गया था, ठीक है। ये जो तीन पॉइंट मैंने आपको बताए इसको याद रखिएगा, इससे पिछला वाला और अभी जो 2021 में होने जा रहा है, और जो पहला कब हुआ था और जो हमारे भारत में 2002 में कब हुआ, ठीक है ना, कौन सी जगह पे हुआ, इस सबको याद रखिएगा। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पे। रुस्तम दो, जो कि एक आपका ड्रोन है, का दूसरा ट्रायल अप्रैल 2021 में किया जाएगा। तो ये जो रुस्तम दो है ये किसके द्वारा बनाया गया है? तो ये किसके द्वारा बनाया गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा डीआरडीओ के द्वारा ये रुस्तम दो का निर्माण किया गया है। और रुस्तम दो जो आपका बिल्ट हुआ है ये आपका डीआरडीओ की ही है, आपका एरोनॉटिकल डेवलपमेंट इस्टेब्लिशमेंट है, जो कि आपका एचएएल के साथ पार्टनरशिप करके इसे बनाया गया है। और ये जो इस बार आपका ये कर्नाटक के चित्रदुर्ग में सत्ताईस हज़ार फीट की ऊंचाई पर 18 घंटे तक उड़ान भरेगा। तो ये इसका मेन लक्ष्य रखा गया है। और इसके जो नेक्स्ट फेज में रखा गया है तीस हज़ार फीट पर 24 घंटे तक उड़ान भरकर परीक्षण किया जाएगा। तो इसका जो नेक्स्ट फेज रखा गया है, पहले इसका 18 घंटे रखा था, अब इसका बढ़ा के कितना करा जाएगा नेक्स्ट फेज में 24 आवर किया जाएगा आपका। और इसका हाइट भी बढ़ा दिया जाएगा आपका, कितने से सत्ताईस थाउजेंड फीट से लेकर तीस थाउजेंड, मतलब तीस हज़ार से ऊपर आपका ये करने की कोशिश किया जाएगा नेक्स्ट फेज के लिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें डिटेल है जो इसका फेज़ में रखा गया है कि अभी जो ये आपका कहाँ पे कितने पे जा रहा है, अठारह घंटे पे उड़ रहा है और कितने हाइट पे आपका सत्ताईस हज़ार पे। और इसका जो नेक्स्ट फेज़ में रखा गया है वह आपका चौबीस घंटे रखा गया आपका फ्लाइंग टाइम, और आपका कितने ऊपर रखा गया तीस हज़ार, ठीक है। तो ये जो आपका बनाया गया है रुस्तम दो, ये किसके द्वारा बनाया गया है, डीआरडीओ, और किसकी मदद के साथ आपका एचएएल की मदद के साथ ये बनाया गया है, इसे भी याद रखिएगा। चलते हैं अपने अगले प्रश्न पे। निम्नलिखित मंत्री में से किसने क्वाड की तीसरी मंत्री स्तरीय बैठक में भाग लिया है? तो ये जो आपकी क्वाड की थर्ड मिनिस्ट्रियल मीटिंग हुई है, इसमें हमारे कौन से मंत्री हैं जिन्होंने पार्टिसिपेट किया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा एस जयशंकर, जिन्होंने आपका क्वाड के तीसरी मिनिस्ट्रियल मीटिंग में पार्टिसिपेट किया है। और ये जो आपका क्वाड का थर्ड मिनिस्ट्रियल मीटिंग हुआ है, इसमें आपके कौन-कौन से कंट्रीज शामिल हैं? यहाँ पे आपका संयुक्त राज्य अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया और भारत इसके मेंबर्स हैं। और इन्होंने हमारे भारत से किन्होंने आपका रिप्रेजेंट किया है, ये हमारे एस जयशंकर जो कि हमारे विदेश मंत्री हैं, इसे भी याद रखिएगा।
इसके साथ साथ एक और पॉइंट आप याद रखिएगा कि ये तो हमारा तीसरा क्वाड मिनिस्ट्रल मीटिंग हो रहा है, तो इससे पहले जो हमारा दूसरा क्वाड मिनिस्ट्रल मीटिंग हुआ है वह आपका अक्टूबर 2020 में हुआ है टोक्यो जापान में, ठीक है। चलते हैं अपने अगले प्रश्न पे। किस देश ने दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोगी संगठन, जो कि आपका शॉर्ट आ जाता है आपका सार्क, की जो आपकी वर्चुअल मीटिंग हुई है स्वास्थ्य सचिव स्तरीय बैठक की मेजबानी की है, तो कौन है जिसने हमारे आपका होस्ट किया है virtual health secretary level meeting of the SAARC? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा इंडिया ने। हमारे भारत ने ये आपका सार्क की जो आपकी सेक्रेटरी लेवल मीटिंग हुई है, जो हेल्थ से रिलेटेड है, जो वर्चुअली होस्टेड हुई है, ये हमारे भारत ने होस्ट की है। और ये जो मीटिंग रही है ये आपका कोरोना वायरस इमरजेंसी फंड से रिलेटेड हुई है और भारत ने इसमें भारत ने इसमें कितना अमाउंट दिया है, जितना कंट्रीब्यूट किया है, वह आपका यूएसडी 10 मिलियन का योगदान देगा जो हमारा भारत देगा सार्क कंट्रीज़ के अंदर। और ये जो सार्क के अन्य सदस्य देशों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के समर्थन और कोरोना वायरस आपातकालीन कोष के लिए उनके प्रस्ताव को व्यक्त किया है। तो ये सारी चीज़ें अपना जो भारत देगा, इसके साथ साथ हमारे मोदी जी ने इनको क्या-क्या चीज़ें सपोर्ट की हैं कोरोना वायरस इमरजेंसी फंड से रिलेटेड, ये सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं। इसमें साथ ही साथ बात करें तो हमारे भारत ने विभिन्न देशों को कोविड नाइन्टीन टीके उपहार में भी दिए। तो जो हमारा इस आपका पेंडेमिक चल रहा है तो उसके अभी जब वैक्सीन आपका बन गया तो उसके साथ साथ हमारे भारत ने आपका गिफ्ट भी किया है कोविड नाइन्टीन वैक्सीन तो हमारे वेरियस कंट्रीज़ को, तो इसको भी याद रखिएगा। सार्क की बात कर रहे हैं तो South Asian Association for Regional Cooperation इसका फुल फॉर्म हो जाता है। तो इससे रिलेटेड भी कुछ इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं। तो इसका जो फाउंडेशन हुआ है वह आपका 8 दिसंबर 1985 में ढाका बांग्लादेश में हुआ है। इसके मुख्यालय की बात करें तो आपका काठमांडू नेपाल में इसका मुख्यालय पड़ता है। साथ साथ आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो हमारे सार्क के मेंबर कंट्रीज़ हैं वे आपके अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव्स, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका हैं। तो ये आपके हमारे सार्क के 8 मेंबर कंट्रीज़ हैं, इसे भी याद रखिएगा। और सार्क कंट्री जो सार्क है आपका, इसके जो सेक्रेटरी जनरल है उसको भी याद रखिएगा, एसला वीराकून है, ठीक है। तो सार्क से रिलेटेड जो हमने बात करी तो उसे याद रखिएगा, इस छोटी-छोटी चीज़ें भी पूछी जा सकती हैं और इसके जो मेंबर कंट्रीज़ है उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पे। पीएम नरेंद्र मोदी जी ने निम्नलिखित में से किस राज्य में महाबाहु ब्रह्मपुत्र परियोजना का शुभारंभ किया है? तो यह जो आपका महाबाहु ब्रह्मपुत्र परियोजना का शुभारंभ किया गया है नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, ये किस राज्य में हुआ है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा असम राज्य में। इससे पहले हमने बात की तो इस परियोजना के तहत जगह, कस्बे, नदियों को ब्रिज के माध्यम से पुल बनाकर जोड़ना है, इसका मेन काम है। कुछ दिनों पहले करंट अफेयर्स में हमने ये भी चर्चा की थी कि हमारे नरेंद्र मोदी जी ने असम गए थे और वहाँ पे कौन सी परियोजना को लॉन्च किया गया था, असोम माला, जो कि हमारा क्या है, एक सड़क परियोजना है, तो उसको लॉन्च किया गया था नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। और अब आपके नरेंद्र मोदी जी गए हैं असम में दोबारा से, तो वहाँ पे किस चीज़ का लॉन्च किया गया है, महाबाहु ब्रह्मपुत्र परियोजना, जो कि आपका नदी से रिलेटेड है। और इस परियोजना की जो लागत लगेगी, जो बनने का जो कॉस्ट लगेगा, वह आपका तीन हज़ार दो सौ इकतीस पॉइंट थर्टी एट करोड़ आपका इसका लागत लगेगी। और इसका जो मेन उद्देश्य है इस प्रोजेक्ट को चालू करने का, लॉन्च करने का, भारत के पूर्वी हिस्सों का हमारे भारत के साथ जोड़ने का, जो कि आपका बिना बाधा के आपका ये सही से काम हो सके, इस वजह से आपका ये मेन उद्देश्य रहा है इस प्रोजेक्ट का। और साथ ही साथ ब्रह्मपुत्र और बराक नदी के आसपास रहने वाले जो लोग हैं उनके लिए विभिन्न जो विकास की गतिविधियां भी शामिल हैं इसमें। तो ब्रह्मपुत्र से रिलेटेड जो भी आपके काम होंगे, यहाँ पे डेवलपमेंट होगा, तो उससे आसपास से जो रहने वाले लोग हैं उनको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा इस परियोजना का, तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। तो ये किस जगह पे किया जा रहा है, कौन से स्टेट में आपका ये महाबाहु प्रोजेक्ट जो लॉन्च किया गया है, असम राज्य में। और साथ ही साथ हाल ही में दो पुलों की आधारशिला भी रखी गई, जो दो ब्रिज है उनकी फाउंडेशन स्टोन भी रखा गया है असम राज्य में ही, और वो आपके हैं धुबरी फुलबारी ब्रिज और माजुली ब्रिज, ठीक है ना। तो ये जो दो नए ब्रिज है इनकी आधारशिला रखी गई है जो कि आपके असम राज्य में बनाए जाएंगे। धुबरी जो कि असम और फुलबारी आपके मेघालय ब्रिज है, तो इन दोनों स्टेट को ये कनेक्ट भी करने का काम करेगी। और ये आपकी क्या होगी, इंडियाज़ की लॉन्गेस्ट रिवर ब्रिज होगी, जिसका लेंथ आपका 19 किलोमीटर होगा और इसमें जो लागत लगेगी वह आपके 4997 करोड़ लगेगी, ठीक है। तो इसको भी याद रखिएगा, ये आपका क्या बनने जाएगा, आपका धुबरी आसाम फुलबारी मेघालय ब्रिज, तो ये आपका इंडिया का लॉन्गेस्ट रिवर ब्रिज होगा। और जो दूसरा हमने बात की मजूली ब्रिज, जो कि जोरहाट मजूली के बीच में बनेगा और इसकी जो लेंथ होगी वो आपकी 8 किलोमीटर होगी और इसका जो लागत लगेगा बनने का 925 करोड़ लगेगा, ठीक है। तो ये हमारे नरेंद्र मोदी जी के द्वारा ही इसका फाउंडेशन स्टोन रखा गया, इसको भी याद रखिएगा इस क्वेश्चन के साथ ही साथ। चलते हैं हम आज के 20 फरवरी के अंतिम प्रश्न पे। तो देखते हैं हम अपना अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने पुस्तक the epic battle of Longewala, तो ये जो पुस्तक लिखी गई है ये किसके द्वारा रिलीज की गई है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा आर के एस भदौरिया के द्वारा। ये आपका the epic battle of Longewala जो बुक है इनके द्वारा ये बुक का क्या है, रिलीज की गई है। और आर के एस भदौरिया जी की बात करें तो ये हमारे भारतीय वायुसेना के प्रमुख हैं, चीफ मार्शल आर के एस भदौरिया। और इन्होंने जो आपका लिखी है, ये किसने लिखी है बुक? जो हमारे retired air marshal Bharat Kumar सेवानिवृत्त हो चुके हैं, उनके द्वारा ये बुक लिखी गई है। तो बैटल ऑफ लोंगेवाला की बात करें तो ये आपका जो लड़ा गया था, ये आपका 4 दिसंबर से 7 दिसंबर के बीच 1971 में हुआ था, क्योंकि उस टाइम पे आपको क्या है, बांग्लादेश को, यानी कि आपका पूर्वी पाक जो था वो जो आपका बाद में बांग्लादेश बन गया, उसको आज़ाद कराने के काम पे ये आपका युद्ध लड़ा गया था हमारा 4 से 7 दिसंबर 1971 में, जो कि आपका 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान हुआ था। और ये जो आपका लड़ा गया था बैटल ऑफ लोंगेवाला, ये आपका राजस्थान पे पड़ता है लोंगेवाला, जो कि आपका रामगढ़ से 30 किलोमीटर दूर पे पड़ता है, ठीक है। तो इसकी लोकेशन और कब से कब तक ये लड़ा गया था इसको भी याद रखिएगा। इसी बैटल के तौर पे हमारी जो बुक लिखी गई है the epic battle of Longewala, और किसके द्वारा लिखी गई है, ये हमारे एयर मार्शल भरत कुमार जी के द्वारा ये लिखी गई है, जो कि हमारे सेवानिवृत्त हो चुके हैं, ठीक है। ये प्रश्न आपका इंपॉर्टेंट है क्योंकि बुक से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं और ये बुक तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, the, the epic battle of Longewala, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा इस प्रश्न को। तो ये रहा हमारा आज का 20 फरवरी का अंतिम प्रश्न और आज हमने सारे प्रश्न पढ़ लिए हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई है। अगर वीडियो पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, ठीक है, और सब्सक्राइब भी करें। आपको अगर ये जितनी भी मैं वीडियोस डाल रही हूँ अगर आपको ये पसंद आ रही हैं तो, ठीक है। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद।